नमस्कार, राम राम। कैसे हो आप सब लोग? कैसे चल रही है आपकी तैयारी? तो जिस तरीके से बजट में अनाउंसमेंट हुआ था कि सत्तर हज़ार भर्तियाँ जो है वो सरकार लेके आने वाली है, तो अनाउंसमेंट के बाद उसका इम्प्लीमेंटेशन जो है ना वो भी बड़ा फास्ट है। तो सरकार ने जिस तरीके से युवाओं के लिए जो है वो सत्तर हज़ार भर्तियों का अनाउंसमेंट किया था, उसी तरीके से आपकी पहली भर्ती सरकार ने जो है वो आज अनाउंसमेंट भी कर दी है, जिसके बारे में विज्ञप्ति जल्दी आपके लिए आ जाएगी। और आज ही आप पेपर देके फ्री हुए हैं, और पेपर देके फ्री हुए हैं तो अब आपके पास जो है वो अगले टारगेट भी हैं। तो आपके यहाँ राजस्थान एलडीसी की जो है वो notification आने वाला है, और गवर्नमेंट ने खुद ने आपके सूचना एवं जनसंपर्क विभाग ने, मुख्यमंत्री जी ने दी युवाओं को सौगात है, और एलडीसी की आपकी जो है वो पैंतीस सौ बावन पदों पर जो है भर्ती हो रही है। और ये पहले ये एक ऐसी वैकेंसी है जिसमें सबसे ज़्यादा सचिवालय के जो है वो पद और है, तो ये भी अपने आप में अच्छी चीज़ है। तो एलडीसी की भर्ती के बारे में आज हम थोड़ी चर्चा करेंगे, क्योंकि आपको जो है वो आने आने वाले लगभग जो है वो ऑलमोस्ट एक डेढ़ साल की पूरी रूपरेखा बनानी है कि किस तरीके से हम आने वाले एग्जाम, चाहे एलडीसी हो, चाहे पटवार हो, चाहे वीडियो हो, सबको हम टारगेट कर सकें। एक बेसिक आपके सब्जेक्ट, बेसिक सिलेबस से आप सारी वैकेंसीज जो है वो टारगेट कर सकते हैं, क्योंकि ये सारी वैकेंसी जो है वो सामान्य ज्ञान वाली, जनरलाइजेशन वाली है, इसमें आपको स्पेशलाइजेशन की कोई जरूरत नहीं है। हाँ, आपके एलडीसी की भर्ती जो है वो आपके यहाँ पे जो है याद रखें आपके ट्वेल्थ लेवल की है, और पटवार और वीडियो की जो भर्ती होती है वो ग्रेजुएशन लेवल की होती है, लेकिन लगभग पेपर जो है उसकी एक तैयारी आदमी को वैसे ही ग्रेजुएशन लेवल की अच्छी करनी चाहिए। सबसे पहले डाउट है कि सर इसके अंदर जो है पद कितने आएंगे, योग्यता क्या रहेगी और सिलेबस क्या रहेगी। तो अभी तक जो है वो आपके यहाँ सिलेबस तो गवर्नमेंट ने जारी नहीं किया है, लेकिन हम पुरानी भर्ती से ये तो सीख सकते हैं कि सिलेबस क्या रहेगा। तो <clears throat> ये एक सबसे अच्छी चीज तो ये है कि वैकेंसी की टाइमिंग ऐसी है कि जिससे आपकी कंटिन्यूटी पक्की रह जाएगी। ये आप ये मान के चले, अगर मतलब आपको मतलब एक दिन भी है ना रुकने का टाइम नहीं है, आपको तैयारी करनी है और कंटिन्यूटी है ना एक स्टूडेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, सिलेबस वही होता है, मैथ पढ़नी है, अंग्रेजी पढ़नी है, गणित पढ़नी है, साइंस पढ़नी है, राजस्थान जीके पढ़ना है, एनडीए जीके पढ़ना है, वही पढ़ना होता है, लेकिन निरंतरता जरूरी है। जो भी आदमी जो निरंतरता से पढ़ता है ना, तब वैकेंसीज के अंदर एक नौकरी लगने लगती है ना, तो फिर एलडीसी भी होता है, पटवार भी होता है, वीडियो भी होता है, सारी चीज़ें होती हैं, बस आपको जो है वो लगे रहना होता है। तो अब सबसे पहली बात तो है कि ये सीटी के अंदर है या नहीं है। तो सीटी का जब हम notification देखें तो आपका जो सीटी का notification था उसके अंदर सेवाओं के नाम लिखे हुए थे, और उनके अंदर दोस्तों आपके कनिष्ठ सहायक भर्ती जो है वो दोस्तों उसके अंदर जो है वो मेंशन थी। तो ये तो आप लोगों को पता ही है कि ये सीनियर सेकेंडरी लेवल के अंदर कनिष्ठ सहायक भर्ती उसके अंदर जो वो इंक्लूड थी। तो ये आप लोगों को एकदम क्लियर है कि ये जो है वो सीटी के अंदर अभी के हिसाब से, अभी तो विज्ञप्ति आएगी, लेकिन आपका सीटी जो है उसके आधार पर आप लोगों को ये चीजें याद रखनी है। अब इसका सिलेबस अगर हम लास्ट ईयर का सिलेबस जाके देखें कि जो है वो लास्ट ईयर के अंदर जो है वो पहले जब भर्ती आई थी तो उस समय सिलेबस क्या था और उसके साथ साथ दोस्तों जो है उसके अंदर जो है वो योग्यता क्या है। तो आपके सामने योग्यता, पहली योग्यता तो आपको पता ही है कि एक तो योग्यता सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट योग्यता तो आई है कि पढ़ने वाला आदमी चाहे जगह नौकरी चाहे बिन कि भाई जो है वो गुरुजी मैं मेहनती हूँ, मैं बढ़िया पाँच छह महीना एकदम बढ़िया तरीके से पढ़ूँ। देखो कोई भी पेपर हो भले आपको देना चाहिए, ठीक है। इस हजार से जो है कंटिन्यूटी बनी रहती है। एलडीसी की नौकरी लगने के बाद में आप आगे भी तैयारी कर सकते हैं, आगे बढ़िया फिर अपने जो है वो गोल डिसाइडर को बहुत सारे लोग एलडीसी लगते हैं और उसके बाद में आरएस भी बनते हैं। तो आप बढ़िया तरीके से जो है टारगेट डिसाइड करके ये पाँच चार महीने जो है बढ़िया जी लगा के जो है इसकी तैयारी करते हैं। तो पहली योग्यता तो यही है दोस्तों, आपकी सीनियर सेकेंडरी स्तर होना चाहिए। और उसके बाद में अगली योग्यता है कि उम्र जो है वो दोस्तों आपकी जो है वो क्या होनी चाहिए, अठारह वर्ष जो है वो <coughs> उम्र होनी चाहिए, जो है वो अठारह वर्ष इसके अंदर न्यूनतम जो है वो आपकी आयु है। और आपके एज ग्रुप में जो रिलैक्सेशन जो होते हैं वो विज्ञप्ति में लिखे जाएंगे। अब सबसे बड़ी बात कि सर इसके अंदर जो सिलेबस क्या है, मैं हजार बार नहीं कितनी बार कह चुका हूँ, कोई भी पेपर की तैयारी कर रहे हो, अगर आप राजस्थान से संबंधित प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हो तो फिर लास्ट में जाके सिलेबस वही मिलना है आपको। हिंदी, अंग्रेजी, गणित, रीजनिंग, साइंस आनी चाहिए, जीके आना चाहिए। अगर कोई आदमी शांति से बैठकर पाँच सात महीने बढ़िया तरीके से इन आठ नौ पहलुओं को अच्छा कर ले तो चाहे कोई सी भी भर्ती आए, चाहे पटवार की आए, चाहे वीडियो की आए, चाहे एलडीसी की आए, चाहे कोई सी भर्ती आए भले, वो हर भर्ती के अंदर जो है वो प्रतिस्पर्धा में है, सिलेक्शन की संभावनाएं भी उसकी पूरी हैं। बस हमारी गलती यही है कि हम जो है वो एक दो एक दो सब्जेक्ट को छोड़ते रहते हैं, वो सब्जेक्ट पीछे पड़ा रहता है, पड़ा रहता है, पड़ा रहता है और वही अपने आप में समस्याएं पैदा करता है, ठीक है। तो आपको इसके सिलेबस में अगर आप लोग देखेंगे जनरली, तो लास्ट टाइम वाला मैं सिलेबस आप लोगों से मेंशन कर रहा हूं, तो आप यहाँ जो है वो सिलेबस के बारे में देखना कि आपके यहाँ लास्ट टाइम क्या सिलेबस था। तो लास्ट टाइम यही सिलेबस था कि सामान्य ज्ञान में आपका जो है वो करंट अफेयर आना ही है, इसके साथ साथ भारत का जो है वो इन्वायरमेंट आना है, राजस्थान की ज्योग्राफी इसमें इंक्लूड है आपकी, राजस्थान की इको एग्रीकल्चर एंड आर्थिक विकास और योजनाएं सारी चीजें इसमें इंक्लूड है। और उसके बाद में राजस्थान जो है वो दोस्तों history and art and culture include होगा, उसके साथ साथ राजस्थान का औद्योगिक विकास इसमें इंक्लूड होगा कंप्लीटली। उसके साथ साथ साइंस बहुत महत्वपूर्ण, पहले दिन से अगर क्लास लगाएंगे ना आपकी तो साइंस की लगाएंगे, तुम भी अगर पढ़ रहे हो ना तो आपके जो है वो साइंस को बहुत अच्छे से पढ़ लेना। आप जो लोग साइंस से पीछा छुड़ा रहे हैं ना, ये एक ऐसी भर्ती है बिना साइंस काम नहीं चलेगा। सबसे ज्यादा सिलेबस का अगर एक्सप्लेन किया हुआ है ना तो साइंस का ही किया हुआ है, जिसके अंदर भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन, धातु है तो केमिस्ट्री, फिजिक्स, साबुन, अपमार्जक सब है इसके अंदर। साइंस पढ़नी पड़ेगी, चाहे विद्युत हो, चाहे इसके अंदर आप जो है वो टेक्नोलॉजी हो, चाहे आप यहाँ जेनेटिक्स की बात करें, चाहे पर्यावरण अध्ययन की बात करें, सारी चीजें इसके अंदर इंक्लूड है। ये सारी चीजें आप लोगों को देखनी पड़ेंगी और पढ़नी पड़ेगी। साइंस के पीछे ही पड़ जाओगे बस। अब तो साइंस मैथ, हिंदी, अंग्रेजी, क्योंकि जीके आप बहुत टाइम से जो है पढ़ रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जो सीईटी जिन्होंने पेपर दिया और एग्जाम की जो तैयारी कर रहे थे, वो आरएस प्री की तैयारी कर रहे हो, चाहे जूनियर अकाउंटेंट की तैयारी कर रहे हो, जीके एक टाइम के बाद में लगता है यार खूब पढ़ लिया, खूब पढ़ लिया। आप अपने कमजोर पक्षों की तरफ ध्यान दो और उनके ऊपर ध्यान देके और उनको सही करो। आपने अगर साइंस अच्छा कर लिया, हिंदी इंग्लिश सही कर ली, आपने मैथ रीजनिंग सही कर ली, तो मैं कह रहा हूँ कोई भी वैकेंसी हो भले जीके आपका पहले से तैयार है, उसको सही करते रहो, टेस्ट लगाते रहो, सारी चीज़ें करते रहो। लेकिन इसमें अगर आपने इंप्रूवमेंट कर लिया ना, आज से जो ना पॉइंट बना लो बोले कि हाँ मेरे को ये सही करना ही है। अगर आप अपनी कमजोरियों के पीछे भागोगे, पाँच चार महीने में सारी कमजोरियों को सही कर लोगे, फिर पक्का सिलेक्शन लेके निकलोगे भाई। मेरा तो आपको ये कहना है, ये बहुत बड़ी बात है कि सरकार आपके लिए जो भर्तियां ही भर्तियां ला रही हैं, चाहे वो ग्रेड के अंदर आपकी शिक्षक भर्तियां भी आने वाली हैं, ठीक है, आर एस पी एस आई भी इस साल आएगा ही, आप लोगों को पता है, पटवार एल डी सी भी आने वाले टाइम में आएगा ही। तो ये आपके लिए ना गोल्डन चांस है। अब लग जाओ भाई, आप सरकार लग गई ना तो तुम भी लग जाओ कि भाई अब तो भर्तियां आएंगी भी, ज्यादा से ज्यादा भर्तियां आएंगी, तुम्हें सिलेक्शन लेना है। बस ये टारगेट हो जाना चाहिए कि अब तो सिलेक्शन लेके जाना है, सिलेक्शन लेके जाना है। तो हर बार समस्या या तो कहीं साइंस दे रही होगी, या कहीं पे मैथ दे रही होगी, या कहीं पे अंग्रेजी दे रही होगी। यही तो आर्ट वालों को अगर समस्या दे रही है तो साइंस, मैथ और अंग्रेजी दे रही है, तो तुम इसके पीछे पड़ जाओ। अगर कॉमर्स वालों को समस्या दे रही है तो दोस्तों आपकी साइंस और मैथ दे रही होगी, और साइंस वालों को तो समस्या जो है वो केवल और केवल साइंस ही देती है। साइंस वालों का ही साइंस पढ़ने का मन नहीं करता, आर्ट वाले तो बेचारे पढ़े कब। तो आप बढ़िया तरीके से पढ़ो और जो है वो बढ़िया एकदम एनसीईआरटी किताब ला के, जब दसवीं बारहवीं में अपन पढ़ा करते थे ना, संजीव पासबुक ला के बढ़िया, तो वैसे पढ़ो थोड़ा थोड़ा, वापस इंटरेस्ट जनरेट करो यार। आरबीसी डब्ल्यूबीसी क्या होता है, क्वेश्चन वहीं से ही आते हैं, वही सारी चीजें है, चिप्स में कौन सी गैस होती है, ये अपन पढ़ा करते थे ना, तो वही आपका जो है वो <clears throat> ट्वेल्थ का स्तर है, आपको सही तरीके से ध्यान देके पढ़ना होगा। साइंस को बढ़िया तरीके से पढ़ो। हम तो पहली क्लास ही आपकी जो है वो साइंस की लगवाएंगे इक्कीस तारीख से, जब आपका बैच स्टार्ट होगा। उसके बाद में अगर हम बात करें मैथ्स की, तो मैथ्स से भी मत भागो। तो यहां देखो, अगर आप लोग देखेंगे तो कितने क्वेश्चन आएंगे, सौ आपके टोटल जो है वो दोस्तों जो है वो सौ नंबर का पूरा जो है वो क्या होगा, पेपर होगा। और इसके अंदर क्वेश्चन कितने आएंगे आपके, डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे। कितने क्वेश्चन आएंगे दोस्तों, डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे। और पिछली बार इसमें नेगेटिव मार्किंग भी थी, ये भी आप लोगों को रखना है। दो पेपर होंगे, पहला पेपर आप लोगों को क्लियर है। अब पहले पेपर में अगर कोई आदमी लीड लेना चाहता है तो कहां लीड लेगा भाई साहब, वो जो है मैथ बहुत अच्छे से कवर करेगा। और मैथ वही है, मैथ है वही है, मैथ बहुत अच्छी होनी चाहिए उसकी, साइंस बहुत अच्छी होनी चाहिए उसकी। मैथ और साइंस के बाद में ये जीके आपने पहले ही पढ़ा हुआ है, अब वापस जाते ही जीके में मत लग जाना। ये तो आपका इको सर्वे आएगा, अभी आया नहीं है तो इको सर्वे आएगा तब मैं पूरा कवर करवा दूंगा, ठीक है। ये आपका इको सर्वे आएगा तब ये भी आपका जो इको सर्वे आने के बाद में इतना पोर्शन जो है वो मैं पूरा कवर करवा दूंगा आप लोगों को, टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। करंट अफेयर अपन लोग कवर कर ही लेंगे, टेंशन लेने की कहां जरूरत है। बस मुद्दे की बात है, मैथ और साइंस से अपन क्लास स्टार्ट करेंगे। और मैथ और साइंस को तो रीड करो, रिवाइज करो, रिपीट करो, टेस्ट दो, जितने टेस्ट देने हैं उतने दो भाई, ठीक है। और जो भी स्टूडेंट आगे पटवार वीडियो की तैयारी कर रहे हैं उनको भी कह रहा हूँ एलडीसी के लिए तैयार हो जाओ। एलडीसी की तैयारी करोगे तो पटवार वीडियो की तैयारी वैसे ही हो जाएगी। मैं तो कह रहा हूँ कोई आदमी अगर तैयारी करने की सोच रहा है आगे आने वाले एक साल के लिए तो पटवार वीडियो एलडीसी तीनों की कॉम्बो तैयारी करनी चाहिए, एक साथ तैयारी करनी चाहिए। अब जो लोग हिंदी अंग्रेजी से भाग रहे थे उनसे मैं पूछना चाह रहा हूँ भाई आप अंग्रेजी से कब तक भागोगे? चलो दसवीं पास कर ली आप अंग्रेजी में भाग के, बारहवीं पास कर ली, कॉलेज पास करे, अब कताक दिन आप अंग्रेजी में भागा, अंग्रेजी में आप भागा, अंग्रेजी आपने पीछे रही, अंग्रेजी आपने पीछे रही, कताक दिन भागो। फिर बाद में कई टाबर कहे गुरुजी दो नंबर रह गया, तीन नंबर रह गया, इतना नंबर रह गया। तो रहने की कहीं रहने का कारण क्या? केवल और केवल कोई ऐसा सब्जेक्ट या तो मैथ या अंग्रेजी, कभी कभी साइंस। तो अब इनके पीछे पड़ जाओ और केवल जाके वापस जीके में नहीं, वापस से किसमें लगो, हिंदी अंग्रेजी, इन पे ध्यान दो। हिंदी में अपन ने पढ़ाई है तो बढ़िया हिंदी की क्लास से तो लेनी है, साथ में जो हिंदी का जो वोकेब वाला पोर्शन है जो पढ़ाने से नहीं प्रैक्टिस से लिख लिख कर याद करने से ही आता है भाई। आप एक सिंपल चीज है, पर्यायवाची तो अपने को रटने हैं ना यार, विलोम शब्द तो अपने को याद करने हैं ना, शब्द युग्म तो अपने को याद करने हैं ना, प्रत्यय उपसर्ग तो अपने को याद करने हैं। तो विलोम शब्द अपने को याद करने हैं, उसके साथ साथ दोस्तों उपसर्ग प्रत्यय अपने को याद करने हैं, पर्यायवाची अपने को याद करने हैं, शब्द युग्म अपने को याद करने हैं, अनेकार्थ शब्द अपने को याद करने हैं, याद करने ना अपने को, मुहावरे लोका लोकोक्ति अपने को याद करना है, वन वर्ड अपने को याद करते हैं, ये आपकी जो है वो पारिभाषिक शब्दावली अपने को याद करना है। तो जब इतनी चीजें अपने को याद करनी है तो इनके लिए तो खुद लग जाओ अभी से। और तो चलो वाक्य शुद्धि, शब्द शुद्धि, वाच्य क्या होता है, क्रिया क्या होता है, ये सारी तो आपकी क्लासेस लग जाएंगी, ये तो आप बढ़िया तरीके से पढ़ लेना। लेकिन जो चीज आपके हाथ में है उसकी तैयारी आप खुद स्टार्ट कर दो। जो चीज आपके हाथ में है उसकी तैयारी आप खुद स्टार्ट कर दो, उसके लिए किसी के भरोसे नहीं रहो। इनके टेस्ट दो बढ़िया से बढ़िया, और टेस्ट ज्यादा टेस्ट तो देना ही है। सब मेन चीज क्यों किताब के अंदर अठीन विलोम शब्द लिखे है, याद करो, एक साइड फोन रखो, बोल बोल याद करो, लिख लिख कर याद करो, पीछे पड़ जाओ। हाँ मतलब कॉपी ने किताब ने घोट दो, याद को नहीं हो रहा हाईलाइट करो, दोबारा याद करो, देखो हाँ अब याद हो गयो, जगह और याद को नहीं हो रहा बना लघु लिख लियो, बान दिन में दो बार देखो, सप्तम पांच बार देखो भाई, ठीक है, जितना टाइम मिलो बान देखो, और आपको खुद को पता चल जाएगा थोड़े दिनों बाद में कि मेरे जो है वो जो आपका हिंदी का जो सिलेबस है, इस हिंदी के सिलेबस में वन वर्ड, लोकोक्ति, मुहावरिया, आपके जो है वो पारिभाषिक शब्दावली, शब्द युग्म, अनेकार्थ शब्द, ये आपके उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, ये तो मेरे तैयार हो गए भाई। अब भाई संधि तो प्रैक्टिस करनी है, गुरुजी से थोड़े रूल पढ़ लो भाई, याद करो, थोड़े संज्ञा पढ़ लो भाई, शब्द शुद्धि पढ़ लो, वाक्य शुद्धि पढ़ लो, क्रिया पढ़ लो, वाच्य पढ़ लो, धीरे धीरे ये पढ़ के हो जाएंगे। लेकिन ये जो वोके वाला पोर्शन है ये एक दिन में नहीं होगा। कोई आदमी सोचे मैं बस थोड़ा सा पढ़ूं रातों रात तैयार हो जाए, एक दिन में नहीं होगा। अभी से लग जाओ, हाँ अभी से लग जाओ। दसवीं बारहवीं में भी हिंदी अंग्रेजी पढ़ के ही आए अपने, तो अब पढ़ोगे तो तैयार हो जाएंगे ये। और अंग्रेजी जो सबसे बड़ी समस्या, तो अंग्रेजी तो आप टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अपने यहाँ राकेश भांबू सर आपको कवर करवाएंगे और इतना बढ़िया तरीके से कवर करवाते हैं। जिन लोगों को अंग्रेजी का डर था ना, वो भी किनके आरएस वालों के, आरएस वालों का डर था ना, वो डर ही खत्म हो गया भाई साहब कि अब तो सर अंग्रेजी में टेंशन खत्म है। तो वो सर आपको कवर करवाएंगे तब तो आपको कवर करना है। लेकिन मुद्दे की बात यह कि इसके अंदर भी आप आज से लगो, सिनोनिम आपके सामने, एंटोनिम आपके सामने, टेक्निकल टर्म्स आप लोग जो अभी से याद करना स्टार्ट कर दो, कर सकते हो ना। उसके साथ साथ वन वर्ड आप लोग अभी से याद कर सकते हो, प्रीफिक्स सुफिक्स आप याद कर सकते हो, कंफ्यूजिंग वर्ड आप लोग अभी से याद कर सकते हो। ये कुछ पोर्शन है जिनको आप अभी से याद करना स्टार्ट करो। और फिर टेंथ से तो अपन पढ़े पढ़ेंगे, गया था, गई थी, चुके थे, चुकी थी, पढ़ा था ना अपन लोगों ने दसवीं बारहवीं में, वापस पढ़ेंगे, लेकिन डर के साथ नहीं कि कोई बात नहीं दसवीं भी पास की थी अंग्रेजी उस समय भी, पर कोई नहीं, इस बार जो है वो अब सिलेक्शन के लिए, अब रोजगार के लिए अंग्रेजी पढ़ेंगे। उस समय दसवीं बारहवीं पास करने के लिए अंग्रेजी पढ़ी थी। और कभी भी है ना ऐसे मतलब ऐसे ऐसे मन से मत पढ़ो कि मुझसे नहीं होगा, मुझसे नहीं होगा। क्या है दुनिया में जो नहीं होगा? अंग्रेजी लोग बोलते ही हैं, सीखते ही हैं, पढ़ते ही हैं, और पढ़नी पड़ती है। हमने भी हमारे टाइम पढ़ी है, बिना अंग्रेजी काम थोड़ी चले आदमी को। तो जब नौकरी लेनी है तो पढ़नी तो पड़ेगी। तो अंग्रेजी के अंदर एक मतलब ऐसे चाव होना चाहिए कि इस बार है ना मेरे ये अंग्रेजी की जो समस्या है ना, इन तीन चार महीनों में मैं इसको तो खत्म ही करूंगा। आगे चाहे कोई सी वैकेंसी आ जाए, मैं अंग्रेजी के नाम पर है ना असफल नहीं होऊंगा। ये एक मतलब चैलेंज लेके जाना है कि हाँ भाई ये तो मेरे को कवर करना ही है, अगर कोई बात नहीं वापस से पढ़ेंगे, चाहे टेंस हो, चाहे active voice, passive voice, direct indirect sentence बनाना, आर्टिकल, डिटरमिनर, प्रीपोजिशन, ट्रांसलेशन, सब पढ़ेंगे। क्या टेंशन फिर आदमी को, जब मतलब धार लिया तो फिर क्या है यार, कवर तो करना ही पड़ेगा। अब हिंदी अंग्रेजी, तुम्हारा जो मैथ हो रहा है, तुम्हारा जो साइंस हो रहा है, तुम्हारा जो जीके हो रहा है, उनके बराबर वेटेज रखती है आपकी हिंदी और इंग्लिश। अब देख लो आपके वो इस जो आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन, सौ नंबर का जो है वो आपका ये पेपर जो है वो सेकंड, और इसमें भी नेगेटिव मार्किंग। तो अब आपको जो है वो क्लास तो लेनी है, क्लास के साथ साथ हिंदी इंग्लिश को दिन का एक घंटा जो है वो रटने वाली जो चीजें हैं उनको अभी से दे दो और बढ़िया तरीके से पढ़ना स्टार्ट कर दो। तो इधर वाला काम जो पढ़ना है सर से वो तो सर से पढ़ लो, जो खुद को याद करना है वो खुद याद कर लो। दो तीन महीने ये काम करो, दो महीने ये काम करोगे फिर बढ़िया तरीके से टेस्ट देते रहना। इधर जो है वो आपको दो तीन घंटे ये करने के बाद जीके अपना रिवाइज करते रहो, जब अपडेटेड आपका है इको सर्वेयर वो आपको और कवर करवा देंगे। जीके जो है पढ़ते रहो, जो भी पोर्शन कमजोर है जीके का वो पढ़ते रहो। और मैथ और साइंस के अंदर है ना अपनी आदत बना लो, मैथ और साइंस के अंदर दोस्तों जो है वो दिन के दो से तीन घंटे देने ही है बस। मैं कह रहा हूं ये आदत बना लोगे ना भाई, हिंदी अंग्रेजी के दो तीन घंटा जो रट्टा लगाना, दो तीन घंटे क्लास लेनी ग्रामर की, मैथ साइंस के अंदर है ना क्लास लेनी रिवीजन करना, क्लास लेनी रिवीजन करना, इंटरेस्ट डेवलप कर लो। क्योंकि अगर आपने कर लिया ना तो फिर मैं कह रहा हूं कि आपको पटवार भी पेपर देना है, और देंगे तो वहां पे फिर मैथ, वहां पे फिर साइंस, वहां पर फिर रीजनिंग, तो टेंशन खत्म। आदमी मैथ साइंस रीजनिंग बढ़िया तरीके से पढ़े, टेंशन लेने की जरूरत कहां पे है? वहां पे वही हिंदी, वहां पे वही अंग्रेजी, आपके वीडियो के अंदर हिंदी अंग्रेजी दोनों आएंगे। जब सिलेबस सेम है, आप अगर इन तीनों भर्तियों को देखें, चाहे आपकी भर्ती है जो है वो पटवार की, चाहे आपकी एलडीसी की भर्ती हो, चाहे पटवार की भर्ती हो, चाहे आने वाले टाइम में वीडियो की भर्ती हो, एलडीसी की भर्ती में जरूर जो है वो ट्वेल्थ लेवल का यहाँ पे ग्रेजुएशन का आएगा, लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो यही आपका राजस्थान जी के इनमें आना है, आना है, यही राजस्थान जीके जो है वो इसके अंदर आना है, तो अलग अलग क्यों करें भाई? यही जो है वो राजस्थान जीके जो है वो इसके अंदर आना है। फिर मुद्दे की बात यहाँ पर जो है वो आपके यहाँ पे हिंदी इसमें भी आनी है, इसमें भी आनी है, इसमें भी आनी है हिंदी आपके यहाँ पे। उसके बाद बाद में दोस्तों जो इंग्लिश का पोर्शन जो है वो थोड़ा थोड़ा यहाँ पे भी आता है। मैथ रीजनिंग जो है वो दोस्तों यहाँ पे भी, तो यहाँ पे भी मैथ रीजनिंग जो है यहाँ पे भी आएगी, साइंस यहाँ पे भी आएगी तो साइंस यहाँ पे भी आएगी, इंडिया जीके यहाँ पे भी आएगा तो इंडिया जीके जो है वो यहाँ पे भी आएगा, और करंट अफेयर यहाँ पर भी आएगा तो करंट अफेयर यहाँ पे भी आएगा, और उसके बाद में यही तो है बस। तो तैयारी तो कॉमन ही होती है, तैयारी तो कॉमन ही होती है, तो तैयारी कॉमन होती है तो तैयारी कॉमन करो बढ़िया तरीके से जो है वो एकदम इच्छा शक्ति से लग जाओ, ठीक है। और मतलब कमियां हम में ही होती हैं हर एग्जाम में, अगर हम मेहनत नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं जो है वो असफलता देखनी पड़ती है। लेकिन असफलता का मतलब ये नहीं है कि वो रास्ते ही बंद हो गए हैं, है ना। ऐसे कोई मतलब है, मैं बार बार बच्चों को कहता हूँ कि डीमोटिवेट होने की एक तो ना बहुत सबसे जो ख़राब जो चीज़ चल रही है ना आज के टाइम में, मैं आरएस के स्टूडेंट्स को देखता हूँ, पीएसआई के स्टूडेंट्स को देखता हूँ, जूनियर अकाउंटेंट के स्टूडेंट्स को देखता हूँ, तो वो 25 30 इस उम्र में ही बड़े डीमोटिवेट होके कि मैं क्या करा, मैं तो फेल हो गया। यार थे समझदार हो कि थे 25-26 की उम्र में 2-3 पेपर दे लिया हो, हो मान लो 1-2 नंबर थे रह गया, कोई बात है। मारे टाइम 25-26 की उम्र लोग तैयारी करनो चालू करया करता, तैयारी करनो चालू करके और उम्मीद रहा क्या करता कि 30 32 33 की उम्र में लाग जाऊंगा। तो थे क्यों डिमोटिवेट हो रहे हो? ये बिना मतलब का एक परंपरा सी बन रही है। बहुत सारे लोग आरएस की तैयारी करने आते हैं, ट्वेल्थ के साथ तैयारी करते हैं, फर्स्ट अटेम्प्ट दे लिया 21 की उम्र में, दूसरा दिया 23 की उम्र में, और टेंशन में कि मैं तो 2 बार फेल हो गया। अरे भाई घर का अफोर्ड करा थाने, घर का पढ़ान थाने मोटिवेट करा, ई वास्ते थे पेपर दे लियो, लेकिन इको मतलब आ कोनी कि टाइम चलो गयो भी थे पेपर दे लियो, बढ़िया चीज है, ये आपके पास रिसोर्स थे, लेकिन डिमोटिवेट होने की क्या जरूरत है। अभी भी 23 24 25 की उम्र है, बहुत सारे स्टूडेंट से मैं बात करता हूं बिना मतलब डिमोटिवेट होते हैं। आप अपने माता पिता से पूछो, उनके टाइम की बात पूछो, मैं मेरे टाइम तो चलो आपसे 5-7 साल पुराने की बात हुई, आप उनसे पूछो 15 एक साल पहले की बात है कि लोग तैयारी स्टार्ट किया करते थे 25 की उम्र में तो, और आप 25 की उम्र में डिमोटिवेट होकर बैठे हो, ये बहुत गलत बात है। ये मैं जब आप शहर में मिलता हूं, परिवार में लोगों से मिलता हूं जिन्होंने 2 बार आरएस प्री दे लिया, एक बार दे लिया, पीएसआई का पेपर दे लिया हो, या 2-3 वैकेंसी बैक टू बैक दे ली, तो ये सोचा कि मारम कैलिबर ही कोनी, मैं क्या करा, मारे तो पेपर पास को। अरे यार बहुत सारे लोग बहुत टाइम से लगे हमें, उन्होंने आपसे अच्छी तैयारी कर रखी है, वो चले गए, उनका सिलेक्शन हो गया, अब आपकी तैयारी अच्छी है, रिवीजन कर लो, अगली बार आपका हो जाएगा। तो घर वालों को भी इस चीज में आप लोगों का सहयोग करना चाहिए। अगर कोई माता पिता जो है वो जो है वो देख रहे हैं तो उनको भी मेरा यही निवेदन है कि बच्चों को थोड़ा मोटिवेट रखो और उनको कहो कि औरतन तो थारो टाइम ही कहीं है भाई, तू तो तैयारी कर, टेंशन लेने की जरूरत को नहीं। वो तो समझदार है, जागरूकता है थारम, घर का जो है ना मोटिवेट कर रहे हैं, संसाधन है, ये वास्ते दे लिए दो पेपर, ठीक है। तो ये डिमोटिवेट नहीं होना, पेपर आएंगे, वैकेंसियां आएंगी, हमें जो है वो सफलता लेनी है, तो बस निरंतर लगे रहना पड़ेगा, डिमोटिवेट कभी नहीं होना। सिलेक्शन लेके जाना है और हम सीख कर ही जाएंगे, हमारा कुछ ही नहीं बिगड़ेगा। पढ़ाई करते रहो, बढ़िया तरीके से कंटिन्यूटी रखो। और ऐसे अगर आप खुद ही डिमोटिवेट हो जाओगे ना तो फिर आपको मोटिवेट करने वाला कौन रहेगा यार। बार बार मैं कितने कितने बच्चों से बात करते हैं तब एक ही चीज़ आती है। परिवार में भी बहुत सारे लोग, कल ही जो मैं मिला तब मेरे को ये चीज़ फील हुई, मैं यार आके बताते तो हैं इनको। तो ये आप लोगों के लिए जो है वो बैच स्टार्ट हो रहे हैं। तो ये आपके लिए जो एलडीसी बैच है, ये भी आपका इसके अंदर टाइपिंग भी होगी, जो टाइपिंग स्पीड भी आपको दे रखी है दस मिनट में जो है वो पच्चीस। तो उसके बाद में आपके यहाँ एलडीसी का इक्कीस फरवरी से बैच स्टार्ट हो रहा है, लगभग छह घंटे लाइव क्लासेस चलेगी। पहले अपन सिलेबस कवर करेंगे, फिर टेस्ट वेस्ट सब कुछ देंगे, टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है। और जो भी स्टूडेंट पटवार वीडियो एलडीसी तीनों का कॉम्बो लेना चाहे वो तीनों का कॉम्बो भी ले सकते हैं, पटवार वीडियो एलडीसी। तो आपको टेंशन लेने की भी जरूरत नहीं है। जो भी बच्चे आगे टारगेट कर रहे हैं, इसकी दो साल की वैलिडिटी होगी और दो साल की वैलिडिटी में आप पहले एलडीसी का पेपर दे लीजिए, पटवार वीडियो जब तक जो है वो दोनों वैकेंसी है तब तक आपको जो है वो तैयारी करते जाओ, तो फिर टेंशन लेने की जरूरत क्या है। ई कंटेंट मिल जाएगा, उसके साथ साथ पीडीएफ मिल जाएगी, टेस्ट लगाते रहना, लाइव क्लासेस में मजा आ रहा है बढ़िया तरीके से। ऐसे उठोगे कि हाँ सुबह आठ से जो है वो दिन में दो बजे तक मेरी क्लास है, बढ़िया टेस्ट देंगे, रिविजन करेंगे, सारी चीज़ें करेंगे, टेंशन लेने की जरूरत क्या है। पुराने स्टूडेंट जिन्होंने पटवार वीडियो जो है वो दोस्तों दे रखा है, बैच ले रखा था कॉम्बो, उनको वापस से एलडीसी बैच लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब पटवार वीडियो के साथ हम एलडीसी अगले बैच में उपलब्ध करवा रहे हैं तो आप तो हमारे सबसे पुराने स्टूडेंट हो, तुम आपने तो पिछले एक महीने पहले कोर्स लिया, तो आपको अलग से एलडीसी बैच लेने की जरूरत नहीं है, आपको इसी बैच में एलडीसी का सिलेबस हम कवर करवा देंगे, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत है नहीं है। ये आप लोगों के लिए जो है वो मेरी तरफ से उपहार है कि आपको अलग से भी, क्योंकि जब एक ही सिलेबस है तो बार बार अलग अलग जगह नहीं, मैं तो हर बार यही कहता हूँ कि भाई एलडीसी का आप कर रहे हो, ये सेम सिलेबस है, आगे पटवार की भी तैयारी करनी है, वीडियो की भी तैयारी करनी है, तो केवल जो एलडीसी का करे वो एलडीसी बैच इक्कीस तारीख से आप पढ़ सकते हैं। और पटवार वीडियो एलडीसी तीनों कॉम्बो लेके बढ़िया दो साल तक जुड़ना चाहे तो आप जो है पटवार वीडियो एलडीसी कॉम्बो बैच में जुड़ के जो है बढ़िया तरीके से तैयारी कर सकते हो। और जिन स्टूडेंट्स ने आपके लगभग पंद्रह जनवरी के आसपास पटवार वीडियो कॉम्बो बैच लिया था, उन्हें वापस से एलडीसी बैच लेने की आवश्यकता नहीं है, उन्हें पटवार वीडियो बैच में ही एलडीसी का सिलेबस कवर करवा दिया जाएगा, ताकि आप भी टेंशन फ्री रहो। हम तो यही करते हैं, तीन सब्जेक्ट कहते हैं तो तीन और करवा देते हैं, ठीक है, और पूरी टीम आपको कवर करवा ही रही है। तो बढ़िया तरीके से पढ़ो, बढ़िया तरीके से ध्यान दो, पढ़ाई कंटिन्यू रखो भाई, ठीक है। तो धन्यवाद, जय हिंद, राम राम, मिलते हैं अगली क्लासों के अंदर। ऐप पे जाके बढ़िया फैकल्टी आपको लाइव पढ़ा रही है, सब कुछ अच्छा चल रहा है, बढ़िया पढ़ते रहो, और जितना मुझसे होगा उतना मैं कवर करवाता रहता हूँ आपको निःशुल्क, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है भाई। तो धन्यवाद, जय हिंद, राम राम।